jharkhand में साइबर अपराधियों का सबसे बड़ा खेल सामने आया है। इस बार अपराधियों ने सरकारी विभाग को ही चूना लगा दिया है, वो भी लाख 10 लाख का नहीं बल्कि पूरे 10 करोड़ का। इसके बाद से पूरे सरकारी महकमे के अधिकारियों के होश उड़ गए हैं। दरअसल भू अर्जन विभाग को रियायतों को देने के लिए 10 करोड़ रुपया खाते में आया था। रुपया गरीब किसानों का जाना था, लेकिन उससे पहले ही साइबर अपराधियों ने बैंक खाते से ही इस रुपया को उड़ा लिया। अब जब मामला पब्लिक डोमेन में आया है तो हड़कंप मच गया है, क्योंकि साइबर अपराधियों ने किसानों का मुआवजा को 5 साल पहले ही निकाला है, लेकिन इस मामले को अभी तक पब्लिक डोमेन में अधिकारियों ने नहीं आने दिया था। यह है jharkhand के GADHWA जिले के डोमनी नदी। यहीं पर jharkhand सरकार ने ब्रिज बनाने की स्वीकृति दी थी, जिसका शिलान्यास 2014 में किया गया था। इसके लिए आसपास रहने वाले किसान और गरीब रियायतों के लिए सरकार ने करोड़ों रुपया मुआवजा भेजा था, लेकिन उसमें से 10 करोड़ रुपए साइबर अपराधियों ने उड़ा लिया। हालांकि ग्रामीण इस आस में बैठे हुए हैं कि हमें कब मुआवजा मिलेगा, लेकिन गरीब रियायतों को अब पता ही नहीं है कि ये रुपया घोटालों का भेंट चढ़ चुका है।
बराज में कितना जमीन जा रहा बा लगभग?
एक एकड़ जात रही।
अभी तक कुछ पैसा वैसा
नहीं, कुछ नहीं के मिलत।
कोई अइबो ना अइलो ना रहे,
नहीं आवलन त नहीं नापी जोखी होइल बा त फिर कहाँ चाल बोल होइल बा।
माने पैसा अभी मुआवजा नहीं मिलल।
नहीं।
ई डोमनी बराज में ना जा रहा
छोट छोट तब लगत बा। ओने छोटे राजा रहन तब एक मार अथी कैलन, सब बरान चरान गड्ढा उड्ढा खोदाइल, उहो कैंसिल हो गइल। फिर एने अब एगो हमन के विधायक भानु जी बड़न, ये रोज तो कामे रोज सर्वे होत बानी सर। इसमें वो उधर कनाल के भी सर्वे हुआ, इधर हुआ सर्वे, कहाँ कुछ काम ही नहीं हो रहा है। कभी खाली सुन भर रहे हैं कि होगा होगा होगा।
में उ सब नपाइल जोखाइल है तो सब हमन नहीं जानत, मतलब सब पहले नापी उपी करे वाला आवत रहन त नपाइल है।
तो कितना कुछ पता नहीं है कितना जा रहा बा।
मर्दाना सब घूमत रहन पाछे पाछे त
हाँ,
हमन के उतना बतैबू नथिन, कागज पत्तर लेके उतना मने मने मतलब वहाँ ई यादव जी भी जा जाके वहाँ लगावत हथिन सब आ उ सब काम उम भइल है त उ सब मने हमन।
मुआवजा मिलना चाहिए।
कितना लोगों का जमीन गया है?
करीब 20-25 हो के 50 हो गया है। हाँ, कुछ नहीं मिला है।
अभी कुछ मिला नहीं है। का अभी प्रशासन नहीं आता है देने उने के लिए?
नहीं नहीं, कोई नहीं आता है,
अभी तो कुछ काम वाम नहीं लगा है।
कुछ काम नहीं लगा है। लगा था एक दफे, बस उसी बुनियाद खोदा के बंद हो गया।
हाँ,
अब हम लोग सोचते रहे कि कब बुनियाद बनाता कब आता।
नहीं बना रहा है।
गौरतलब है कि बीजेपी विधायक भानु प्रताप शाही ने जिला में आयोजित बैठक में योजना के अधूरी रहने की बात उठाई तो ये घोटाला सामने आया। उन्होंने कहा कि गरीब किसान का पैसा 10 करोड़ कौन निकाला, ये किसी को अब तक पता नहीं चल पाया है। वहीं उन्होंने ये शक जताया कि यह राशि घोटालों का भेंट चढ़ गया, जिसमें अधिकारी से लेकर बैंक के लोग भी शामिल हो सकते हैं।
में एक बड़ा इंटरेस्टिंग खबर आया, कई सालों से ये मामला लंबित है और हमने इस विषय को उठाया कि वो अब तक क्यों नहीं बन पा रहा है। 2014 का योजना 2021 आ गया, तो उसमें पता चला कि जो भूअर्जन का पैसा 10 करोड़ रुपया आया था उसको बैंक फ्रॉड के माध्यम से लोग खा गए, निकाल लिए। अब ये मामला जो है काफ़ी गंभीर है, कैसे भूअर्जन का पैसा किन लोगों ने किस माध्यम से खाया और उसका भुक्तभोगी आज हमारे खरौंधी प्रखंड के जनता हो रहे हैं, हजारों किसान हो रहे हैं।
तो सर
तो इस पर तो कार्रवाई होनी चाहिए, ऐसे लोगों को चिन्हित किया जाना चाहिए, वैसे लोगों को जेल भेजना चाहिए। क्या यह पदाधिकारियों के मिली भगत से हुआ है, क्या अधिकारियों के मिली भगत से हुआ है, क्या बैंक के मिली भगत से हुआ है? तो तमाम चीज़ों को इसकी जांच होनी चाहिए और उस पर कार्रवाई होनी।
हाँ, वो डोमनी बैराज से संबंधित मामला था जिसमें पैसे का फ्रॉडुलेंट एक्ट के द्वारा निकासी की गई है। तो उसमें लैंड एक्विजिशन ऑफिसर की गिरफ्तारी हुई थी। केस का इन्वेस्टिगेशन सीबीआई के द्वारा हो रहा है। तो एक बार जब केस में चार्जशीट सबमिट हो जाता है तो उसके बाद से पुनः सरकार से ये प्रार्थना की जा सकती है कि कंपनसेशन देने के लिए जो राशि दी गई है जिसका दुरुपयोग हो गया है तो उस राशि के बदले दूसरी राशि दी जाए ताकि उस योजना का कार्य प्रारंभ किया जा सके।
एक आपकी।
वहीं GADHWA डीसी ने कहा कि ये cyber crime का मामला है, हम लोग इसकी जांच कर रहे हैं, इसके लिए कमेटी भी बनाई गई है और बहुत जल्द ही इसका खुलासा होगा।
इस संदर्भ में विगत दिशा की बैठक में ये बातें से आई थी और माननीय सांसद की अध्यक्षता में यह बैठक संपन्न हुआ था। इसमें एक हम लोग कमेटी बना के संपूर्ण मामले की जांच करने की कार्रवाई कर रहे हैं। रिपोर्ट आने के बाद हम लोग फिर तदनुसार आगे की कार्रवाई करेंगे। हाँ, कुछ साइबर से जुड़ा हुआ मामला है, चेक को गायब क्लोन करके, तो जब तक इसमें दो एस्पेक्ट है, एक तो पुलिस का एस्पेक्ट है और दूसरा प्रशासनिक है। दोनों को हम लोग एक जगह से कलेक्ट करके, जो संकलित करके फिर हम लोग आगे की कार्रवाई करेंगे।
GADHWA में ऐसी कई योजनाएं हैं जो आज भी घोटालों का दंश झेल रहा है। अब ये 10 करोड़ का घोटाला का पर्दाफाश कब तक होगा, ये तो समय आने पर ही पता चल पाएगा, क्योंकि अब योजना पर तो तलवार लटक ही चुकी है।